वेलकम है आप सभी का Tanu Classes ArtCom में। तो आज के इस वीडियो में Geography का सेकंड चैप्टर जिसका नाम है विश्व जनसंख्या का सेकंड वीडियो लेकर के आए हैं। इससे पहले हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो को कवर किया था। फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि विश्व जनसंख्या क्या है, जनसंख्या को कैसे परिभाषित किया जाता है, विश्व की जनसंख्या असमान रूप से कैसे बटा हुआ है, जॉर्ज बी क्रेसी एशिया की जनसंख्या के बारे में क्या कहते हैं, विश्व में जनसंख्या का वितरण किस प्रकार है। उसके बाद हम लोगों ने जाना था कि दुनिया के लगभग सिक्सटी प्रतिशत जनसंख्या दस देशों में निवास करती है। दस देश के नाम इस प्रकार हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में यानी पहला लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था। उसके बाद हम लोगों ने जाना था कि जनसंख्या घनत्व यानी पॉपुलेशन डेंसिटी कैसे निकाली जाती है या फिर जनसंख्या घनत्व को कैसे परिभाषित किया जाता है, उसको हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में जाना था। इसके साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी जाना था कि किसी भी जनसंख्या के वितरण पर यानी किसी भी देश का जो जनसंख्या है उसका जो वितरण है उस पर प्रभाव डालने वाले प्रभाव डालने वाला जो अवयव है यानी जो इफेक्ट डालने वाला जो फैक्टर है उसको हम लोगों ने जाना था। सबसे पहला जो कारक है वो कौन सा कारक है? आर्थिक कारक। दूसरा कारक है आपका भौगोलिक कारक। ये दो मेन कारक हैं जो जनसंख्या वितरण पर प्रभाव डालते हैं किसी भी देश के, किसी भी प्रदेश के, किसी भी विशेष स्थान के। उसके बाद हम लोगों ने जाना था कि जनसंख्या वृद्धि क्या होती है यानी पॉपुलेशन ग्रोथ क्या होती है। ये आपका फर्स्ट वीडियो था, ठीक है, यानी फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने ये सब पढ़ा था। अब सेकंड वीडियो का लेक्चर आपका यहाँ से स्टार्ट होता है, यानी सेकंड वीडियो का जो टॉपिक है आपका यहाँ से स्टार्ट होता है कि जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित कारण से होती है। आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा कि जनसंख्या वृद्धि के कारणों का उल्लेख करें, आपको फाइव मार्क्स का पूछा जाएगा। तो आप ये पॉइंट अपने माइंड में रखेंगे और ये पॉइंट को अपने माइंड में रखते हुए हर एक पॉइंट को डिस्क्राइब करते हुए दो चार लाइन लिखेंगे, यानी एक पॉइंट को बढ़ा करके दो लाइन कर देंगे तो वहाँ आपका जो आंसर होगा वो इफेक्टिव होगा, यानी पूरा तरह से फुलफिल्ड हो जाएगा आपका आंसर। इसलिए आपको पॉइंट बाय पॉइंट याद रखना है। तो जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित कारण से होती है। सबसे पहला जो कारण है वो क्या है कि चिकित्सा सेवा में सुधार, यानी पहले क्या होता था कि पहले चिकित्सा सेवा में सुधार नहीं था, जिसके कारण बहुत सारे लोग डेथ कर डेथ कर जाते थे, मतलब वो मर जाते थे दवाई की असुविधा, दवाई के कारण, या फिर उनको सही ढंग सही ढंग से ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता था। तो अभी क्या है कि चिकित्सा सेवा में सुधार आ गया है, अब लोगों की जो मृत्यु दर है वो कम हो गई है, मतलब जो डेथ रेट है वो क्या हो गई, कम हो गई है और उससे जनसंख्या में वृद्धि हो गई है, ठीक है। दूसरा जो कारण है वो क्या है कि परिवार नियोजन के प्रति लोगों में कम रुचि, यानी परिवार नियोजन का मतलब ये हुआ कि लोगों में जो परिवार को कम, यानी परिवार नियोजन प्ला, फैमिली प्लानिंग जो है उसके प्रति लोगों में रुचि कम है, इंटरेस्टिंग कम है, जिसके कारण जनसंख्या वृद्धि हो रही है। तीसरा जो कारण है वो सबसे बड़ा कारण है बाल विवाह यानी चाइल्ड मैरिज। बच्चे में ही बच्चों की मतलब बच्चे में ही शादी करा दिया जाता है, यानी जो मतलब ये होते हैं लड़के लड़कियां होती हैं उनको मतलब बच्चा का जो उम्र होता है उन इसी में मतलब अठारह साल से पहले, अभी तो इक्कीस साल कर दिया है लड़के का, मतलब लड़का का तो इक्कीस साल था ही, फिर लड़की का भी इक्कीस साल कर दिया मिनिमम एज, मतलब शादी होने का, मतलब विवाह का जो मिनिमम एज है, न्यूनतम आयु है, वह 21 साल कर दिया, लड़का का भी और लड़की का भी। लेकिन 21 साल से पहले ही अगर आप शादी करा देते हैं किसी समाज में 21 साल से पहले ही किसी लड़की या किसी लड़का का अगर शादी हो जाता है तो वो विवाह को क्या कहेंगे, बाल विवाह कहेंगे। और बाल विवाह जो है भारत में सबसे ज़्यादा होता है, जिसके कारण जनसंख्या वृद्धि हो रही है, ठीक है। तीसरा जो चौथा जो कारण है वो है कम मृत्यु दर। यानी कम मृत्यु दर क्यों हो रहा है, क्योंकि चिकित्सा सेवा में सुधार हुआ है। कम मृत्यु दर यानी लोग अब कम मर रहे हैं, यानी लोगों की जो मरने का जो रेट है, यानी जो मृत्यु दर है वो क्या हो गई है, कम हो गई है। पांचवा सबसे बड़ा कारण है साक्षर में कमी, यानी लैक ऑफ लिटरेसी। साक्षरता में कमी यानी एक तरह से लोगों में जो एजुकेशन है वो एजुकेशन नहीं है, लोग साक्षर नहीं है। अगर एजुकेटेड होंगे, अगर पढ़े लिखे लोग होंगे तो समझेंगे कि जनसंख्या को मतलब फैमिली प्लानिंग को रोकना, एक तरह से जो है जनसंख्या परिवार नियोजन के प्रति हम लोगों को जागरूक होनी चाहिए। ये बात वो तभी समझेंगे जब वो पढ़े लिखे होंगे, साक्षर होंगे, क्योंकि साक्षर व्यक्ति को ये बात पता होता है कि एक मतलब संसाधन को देखते हुए हर एक चीज़ को आगे बढ़ाना चाहिए। यानी संसाधन को देखते हुए, जैसे कि बहुत सारे फैमिली ऐसे होते हैं कि उनके पास मेंबर्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत सारे मतलब बच्चे हैं, लेकिन पढ़ा नहीं पाते हैं। लेकिन वहीं अगर जो साक्षर व्यक्ति होंगे वो उनके पास मेंबर कम होंगे, फैमिली मेंबर कम होंगे, कम बच्चे होंगे, वो पढ़ाएँगे, ठीक है। तो वो सबसे पहले जो एक तरह से स्टैंडर्ड वे में सोचते हैं, तो साक्षर होना बहुत ज़रूरी है हर एक चीज़ में जागरूक होने के लिए। अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या है कि भारत में भारत में वर्ष 2001 में कुल जनसंख्या जो थी वो एक सौ दो दशमलव सात जीरो करोड़ और वर्ष 2011 में कुल जो जनसंख्या थी एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो दो करोड़ थी, ठीक है। ये आपको पॉइंट याद रखना है क्योंकि ये आपका पॉइंट जो है ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू में पूछा जाता है। ये आप स्क्रीनशॉट लेंगे। जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित कारण से होता है। टोटल पाँच पॉइंट बताया गया, पांचों पॉइंट को आपको माइंड में रखना है। जब पूछा जाएगा एग्जाम में पाँच पॉइंट को कर देना है, एक पॉइंट को खींच करके दो लाइन कर देंगे, वहाँ आपका आंसर फुलफिल्ड हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमको ये बताया जा रहा है कि वर्ष 2001 से 2011 के अंतराल में जनसंख्या वृद्धि या फिर परिवर्तन भी बोल सकते हैं, वो जो है वो कितना हो गया 2011 से 2001 के अंतराल में। तो 2011 में जो जनसंख्या मतलब हुआ था टोटल कितना, एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो दो करोड़, और 2001 में जो जनसंख्या हुआ था एक सौ दो दशमलव सात जीरो करोड़। तो ये दोनों को आपस में घटा देंगे, मतलब एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो दो माइनस एक सौ ये दो होगा, यहाँ पॉइंट दे दिया एक सौ दो दशमलव सात जीरो बराबर कितना आ जाएगा, अठारह दशमलव तीन दो करोड़ आ जाएगा, ठीक है। यानी 2001 से 2011 के अंतराल में जनसंख्या वृद्धि जो है वो टोटल कितना है, अठारह दशमलव तीन दो करोड़ है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट आपको ये बताया जा रहा है कि जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि यानी the natural increase of population. तो किसी विशेष क्षेत्र के कुल जन्म दर और मृत्यु दर के अंतर को, अर्थात जन्म और मृत्यु के बीच का जो अंतराल को अंतराल है उसी को क्या बोलते हैं, प्राकृतिक वृद्धि बोलते हैं। यानी प्रकृति का तरफ से जो भी जनसंख्या वृद्धि हो रही है, यानी प्राकृतिक रूप से मानव का उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है, यानी प्रकृति में अपने आप जनसंख्या बढ़ रही है, तो उनको क्या बोलेंगे, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि बोलेंगे। तो जनसंख्या की प्राकृतिक, प्राकृतिक वृद्धि में दो ही फैक्टर मतलब होते हैं। पहला जो फैक्टर है वो जन्म, दूसरा है मृत्यु। यानी टोटल लोग कितना जन्म लिए, कितना सॉरी टोटल कितना बच्चों का जन्म हुआ और उसमें क्या करेंगे कि टोटल लोग कितना मरे उनको घटा देंगे तो टोटल क्या निकल जाएगा, प्राकृतिक वृद्धि निकल जाएगा। यानी नेचर का तरफ से मानव को उसमें हस्तक्षेप नहीं करना है, मानव को उसमें हस्तक्षेप नहीं करना है, नेचर का तरफ से जो भी वृद्धि हो रही है जनसंख्या में उसी को क्या बोलेंगे, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि बोलेंगे। ठीक है, तो प्राकृतिक वृद्धि कैसे निकाला जाता है, जन्म दर में मृत्यु दर को घटा देंगे तो ये क्या निकल जाएगा, प्राकृतिक वृद्धि निकल जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है आप्रवास यानी इमिग्रेशन। तो आप्रवास जो है ये क्या है, तो लोगों का उस जगह जाने की प्रक्रिया, लोगों का उस जगह, उस स्थान, उस प्लेस में जाने की प्रक्रिया जहाँ के वो मूल निवासी नहीं है, यानी जहाँ के वो मूल निवासी नहीं है, आप्रवास कहलाता है। अर्थात नई जगह जाना ही क्या कहलाएगा, आप्रवास कहलाएगा। आता है मतलब दूसरा जगह जाके बसना, मतलब वहाँ उनका कोई मतलब वंशज नहीं है, कोई मतलब खानदान नहीं है, कोई आदमी वहाँ से उनका मतलब लेन देन नहीं है, वो जगह से वहाँ जाकर के अगर कोई व्यक्ति बस जाता है तो वहाँ उनका बसना, ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रक्रिया है, उनको क्या कहेंगे, आप्रवास यानी इमिग्रेशन कहेंगे। अब दूसरा जो है वो क्या है, उत्प्रवास। ठीक है, तो अब ये उत्प्रवास क्या होता है कि मूल निवास यानी मूल निवास अर्थात अपना जन्म स्थान देश छोड़ना वो उत्प्रवास कहलाता है। अपना देखिए, अपना जगह जहाँ मतलब जन्म लिए व्यक्ति, जहाँ मतलब व्यक्ति जन्म लिए हैं, वो जगह को छोड़ना, वो जगह को छोड़ना हमेशा के लिए वो क्या कहलाएगा, उत्प्रवास कहलाएगा, इमिग्रेशन कहलाएगा। या एक जगह से चले जाने की जो प्रक्रिया है उसको क्या बोलेंगे, उत्प्रवास बोलेंगे। आ जाने की प्रक्रिया, नई जगह पर जाना क्या कहलाएगा, नई जगह पर जाकर के बस जाना आप्रवास कहलाएगा। और यानी पुरानी जगह से चले जाना वो क्या कहलाएगा, उत्प्रवास कहलाएगा, यानी इमिग्रेशन कहलाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, आपको यहाँ नहीं समझ में आया फिर भी हम दो पॉइंट यहाँ लिखे हैं कि नया जगह जाना आप्रवास, ठीक है, आप्रवासी, नया जगह जाकर के बसना आप्रवासी, पुराना जगह छोड़ना क्या कहलाएगा, मूल जगह छोड़ना उत्प्रवास कहलाएगा। ठीक है, यानी पुराना जगह को छोड़ने की प्रक्रिया उत्प्रवास इमिग्रेशन, और नया जगह में जाके बसने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे, आप्रवास इमिग्रेशन कहेंगे। इसमें आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना है, फिर भी आप कन्फ्यूज़न नहीं होंगे क्योंकि यहाँ मैं एक्स्ट्रा में दो पॉइंट बता दिया हूँ कि नया जगह जाना आप्रवास और पुराना जगह छोड़ना उत्प्रवास कहलाता है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट हमको ये बताया जा रहा है कि जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि यानी रियल जो ग्रोथ है पॉपुलेशन का वो क्या है, वो आप कैसे निकालेंगे, वास्तविक वृद्धि यानी रियल ग्रोथ। ठीक है, तो वास्तविक वृद्धि जो निकाला जाता है, जन्म में, जन्म में मृत्यु को घटा देंगे, यानी टोटल बच्चे का कितना जन्म हुआ और टोटल आदमी जो मर गए कितना, मतलब कितना का देहांत हुआ उसको घटा देंगे जन्म में, प्लस क्या कर देंगे, आप्रवास कर देंगे, और माइनस क्या कर देंगे, उत्प्रवास कर देंगे। क्योंकि जन्म जो बच्चा लिए, यहाँ जन्म हो गया है, जन्म होगा, जन्म जो बच्चा लिए हैं वो तो रहेगा जगह में, ठीक है, और जो मृत्यु लिए वो तो बाहर चले गया, वो तो डेथ कर गया एक तरह से। आप्रवास जो हुए, लोग बाहर से आकर के बसे, उसको भी जोड़ना पड़ेगा वो जगह में, और उत्प्रवास मतलब जो वहाँ से चले गए तो उनका संख्या को घटाना पड़ेगा क्योंकि वो वहाँ है नहीं, और जो मृत्यु तो वो तो मर ही गए, वो भी वहाँ नहीं होंगे इस प्रकार, तो उनका भी घटाना पड़ेगा और उत्प्रवास को भी घटाना पड़ेगा और जन्म और आप्रवास को जोड़ देना पड़ेगा, तभी ये टोटल क्या निकलेगा, वास्तविक वृद्धि यानी रियल ग्रोथ निकलेगा जनसंख्या का, यानी जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि यही कहलाता है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि, ठीक है। मैंने आप लोगों को फर्स्ट वीडियो में बताया था कि जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या वृद्धि तो हम लोग समझते हैं, वृद्धि का जो मतलब होता है जनरली हम लोग ये समझते हैं कि बढ़ना, यानी एक पॉइंट से दूसरा पॉइंट, दूसरा से तीसरा पॉइंट, यानी आगे बढ़ना। लेकिन यहाँ मैंने आप लोगों को पहला भी वीडियो में बताया था कि जनसंख्या वृद्धि से तात्पर्य ये होगा कि जनसंख्या वृद्धि प्लस में हो रही है या फिर माइनस में, जनसंख्या वृद्धि धनात्मक हो रही है या फिर ऋणात्मक हो रही है, तो वही आपको यहाँ बताया जा रहा है। तो जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि, तो जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि कब होगी, जब ये रिजल्ट पॉजिटिव में निकलेगा, ठीक है, माइनस में नहीं प्लस में निकलेगा, यानी जब मृत्यु दर कम, मृत्यु दर कम, जन्म दर अधिक तथा दूसरे देशों के लोग आकर उस देश में अस्थायी रूप से बस जाए, तब जनसंख्या की वृद्धि दर धनात्मक होगी, अन्यथा ऋणात्मक होगी। सही बात है, यानी ये देखिए ये फॉर्मूला आपको बताया गया है, ये फॉर्मूला अगर प्लस में निकलेगा, इसका रिजल्ट अगर प्लस में आएगा, ठीक है, अगर मान चलिए टोटल लोगों की जो जन्म हुए, जन्म लोगों की बच्चे की संख्या छः है और दो आदमी मर गए, ठीक है, एक आदमी आ गए और उसमें फिर एक, एक आदमी आ करके मतलब बस गए, वो अप्रवास कहलाएगा, और उत्प्रवास में दो आदमी चले गए, ठीक है। तो टोटल यहाँ आप देखिए ये रिजल्ट प्लस में आएगा, यहाँ दो कट गए माइनस प्लस, ठीक है, सॉरी यहाँ प्लस प्लस होगा ना, तो माइनस माइनस, ठीक है, तो यहाँ कितना बचा टोटल आपका जो बचेगा, यहाँ कितना बचेगा, दो प्लस एक मतलब तीन बचेगा, ठीक है। यहाँ पर तीन जो है यहाँ क्या आया, एक तरह से मतलब प्लस में आया है, तो ये क्या कहलाएगा, वास्तविक यानी जनस-, जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि कहलाएगा, यानी रिजल्ट जो है धनात्मक में आनी चाहिए, वो क्या हो जाएगा, धनात्मक वृद्धि हो जाएगा। अब देखिए जनसंख्या परिवर्तन के अवयव यानी कंपोनेंट, यानी चेंज, पॉपुलेशन में जो चेंज आ रही है कौन कौन सा अवयव के कारण आ रही है, कौन कौन सा फैक्टर के कारण आ रही है, वो आपको बताना है। देखिए चार फैक्टर है, ये चार, ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे, आपको अलग अलग से याद नहीं करना पड़ेगा कि जनसंख्या वृद्धि यानी जनसंख्या परिवर्तन के अवयव को याद नहीं रखना पड़ेगा जब आप ये फॉर्मूला याद रखेंगे, क्योंकि अवयव जो है आपका जन्म, मृत्यु, आप्रवास, उत्प्रवास है, ठीक है। आप यहाँ देख लीजिए अवयव क्या है, जन्म, मृत्यु, आप्रवास, उत्प्रवास। प्रवास दिया है, आप्रवास उत्प्रवास को एक तरह से कंज्यूम करके प्रवास कर दिया है, ठीक है। अब देखिए जनसंख्या परिवर्तन के अवयव, तो ये पहला जो अवयव है वो क्या है कि प्रवास। तो प्रवास यानी जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो प्रवास कहलाता है। प्रवास का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जाना क्या कहलाएगा, प्रवास कहलाएगा। जहाँ जाते हैं उसे उद्गम स्थान तथा ज-, और जहाँ जाकर शरण लेते हैं उसको गंतव्य स्थान कहे जाते हैं। ये क्या है? जनसंख्या परिवर्तन के अवयव हैं, पहला अवयव। दूसरा जो अवयव है वह है मृत्यु यानी डेथ। तो किसी क्षेत्र का मृत्यु दर भी उस क्षेत्र के जनसंख्या में परिवर्तन लाता है। किसी क्षेत्र का मृत्यु दर भी उस क्षेत्र के जनसंख्या में परिवर्तन लाता है। दूसरा जो है वह क्या है? प्रजनन यानी सॉरी, यह प्रजनन क्षमता से संबंधित कारक है। क्या मतलब जन्म, यानी प्रजनन क्षमता अगर ज़्यादा होगा तो जन्म ज़्यादा होगा, अगर कम होगा तो वह जन-, जन्म कम होगा। तो ये तीन फैक्टर आपको याद रखनी है। ये प्रवास को आप बदल करके दो फैक्टर बना सकते हैं, आप्रवास और उत्प्रवास, क्योंकि मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप्रवास और उत्प्रवास को दोनों को जोड़ करके यहाँ प्रवास कर दिया है, ठीक है, मतलब एक वर्ड में काम चला लिया है। लेकिन आप लोगों को कंजूसी नहीं करनी है, क्योंकि आप लोगों को कॉपी अच्छी तरह से लिखनी है, कॉपी भरना है। तो आप क्या करेंगे, दो पॉइंट लेंगे, आप्रवास उत्प्रवास, प्रवास को छांट देंगे तो दो पॉइंट इसमें बन-, बनेगा, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट मृत्यु हो जाएगा, चौथा पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, जन्म हो जाएगा। तो जनसंख्या परिवर्तन के अवयव का उल्लेख करें या फिर जनसंख्या परिवर्तन पर प्रभाव डालने अवयवों को लिखें, तो आप इस प्रकार क्या करेंगे, आंसर देंगे बोर्ड एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, सॉरी नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका सी बी आर यानी क्रूड बर्थ रेट यानी अशोधित जन्म दर। सी बी आर से आप क्या समझते हैं? तो सी बी आर जो होता है अशोधित जन्म दर यानी अशोधित जन्म की जन्म दर की एक वर्ष में प्रति एक हज़ार जनसंख्या के अनुपात में जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या है। यानी सी बी आर जो है ये क्या है कि किसी वर्ष, किसी वर्ष विशेष में जीवित जन्म उसको भाग दे देंगे किसी क्षेत्र विशेष में वर्ष के मध्य जनसंख्या से पर उससे फिर मतलब उससे क्या करेंगे, भाग दे देंगे और उसको क्या करेंगे लास्ट में थाउजेंड से गुना कर देंगे। किससे, थाउजेंड से गुना कर देंगे, वो क्या निकल जाएगा, सी बी आर निकल जाएगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि एक वर्ष में किसी विशेष वर्ष में किसी विशेष वर्ष में टोटल जन्मे यानी एक तरह से उस वर्ष के मध्य में जन्मे बच्चों की संख्या जो है उसको भाग दे देंगे और एक ये वन थाउजेंड से यानी एक हज़ार से गुना कर देंगे तो वो क्या निकल जाएगा, सी बी आर निकल जाएगा। यानी औषधित जन्म की दर यानी औषधित जन्म, जन्म दर की एक वर्ष में प्रति एक हज़ार जनसंख्या के अनुपात में जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या को क्या बोलेंगे, सी बी आर बोलेंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट है देखिए सी डी आर यानी क्रूड डेथ रेट, यानी ये जो निकाला जाएगा किसी वर्ष विशेष में मृतकों की संख्या बटा क्या कर देंगे यानी भाग दे देंगे उस वर्ष के मध्य में अनुमानित संख्या जनसंख्या, अनुमानित जनसंख्या, ठीक है। तो हंड्रेड उसके बाद क्या करेंगे फिर थाउजेंड से गुना कर देंगे, ठीक है। सिंपल सी बात है, दोनों फॉर्मूला सेम है। यहाँ आपको क्या रखना है, किसी वर्ष विशेष में मृतकों की संख्या रखना है और सी बी आर में क्या रखना है, किसी वर्ष विशेष में जीवित जन्म की संख्या रखना है, ठीक है। यह जन्म की संख्या हो जाएगा या मृतकों की संख्या हो जाएगा, बाकी ये दोनों टर्म सेम है। किसी क्षेत्र विशेष में वर्ष के मध्य जनसंख्या, किस उस क्षेत्र उस वर्ष के मध्य में अनुमानित जनसंख्या, ये दोनों लगभग टर्म जो है सेम है, बाकी थाउजेंड से गुना दोनों में होता है। आपको सी बी आर और सी डी आर इस प्रकार याद रखना है, यानी एक प्रकार का रेट इंडिकेट करता है सी बी आर और सी डी आर। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है प्रवास को प्रभावित करने वाले दो कारक, ठीक है। बहुत अच्छी बात है, लोग प्रवास करते हैं, लेकिन क्या मजबूरी बन गई कि लोगों को प्रवास करना पड़ता है।
एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता है। क्या-क्या फैक्टर हैं, क्या-क्या मतलब कारण हैं, तो चलिए देखते हैं। आपको बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, आप नोट बनाते हुए चलेंगे। मैं हर एक वीडियो में बोल दिया हूँ, आप अगर पहला वाला वीडियो देखेंगे तो मैं एक बार नहीं दो तीन बार बोला हूँ, क्योंकि नोट बनाएंगे तभी आपको फ़ायदा होगा, अन्यथा अगर आप वीडियो देख करके छोड़ देंगे तो फिर आप भूल जाएंगे और एक तरह से टाइम लॉस होगा। देखिए, प्रवास को प्रभावित करने वाले दो कारक होते हैं। पहला जो कारक है वो है प्रतिकर्ष कारक, यानी फैक्टर यानी फैक्टर परिणाम, ये प्रतिकर्ष कारक है। अब दूसरे इसके अंतर्गत बेरोजगारी, भूखमरी, आपदा, बाढ़, आर्थिक पिछड़ापन आदि आते हैं। ठीक है, मैंने आप लोगों को बताया था प्रतिकर्ष कारक जो है वो प्रकृति का तरफ से आता है, प्रतिकर्ष कारक प्रकृति का तरफ से आता है। अपकर्ष कारक क्या करता है, आकर्षित करता है। ठीक है, अपकर्ष कारक आकर्षित करता है, मतलब आकर्षण का मतलब होता है क्या होगा, खींचना, अपनी ओर खींचना, अपनी ओर मतलब बहलाव लाना, अपनी ओर मतलब अट्रैक्शन करना। अपकर्ष कारक मतलब ज़्यादा मतलब क्या करेंगे, एक तरह से लोग जो होते हैं अपकर्ष कारक में प्रवास करने को मजबूर हो जाते हैं। अपकर्ष कारक में क्या क्या आ जाएंगे, शांति आ जाएंगे, ज़्यादा मजदूरी आ जाएंगे, मतलब उच्च शिक्षा आ जाएंगे। यानी प्रतिकर्ष कारक प्रकृति का तरफ से आता है और अपकर्ष कारक मानवीय फैक्टर के कारण उत्पन्न होता है। तो प्रतिकर्ष कारक के अंतर्गत आपदा, बाढ़, आर्थिक पिछड़ापन, गरीबी, बेरोजगारी ये सब आ जाएंगे। और अपकर्ष कारक के अंतर्गत क्या आ जाएंगे, इसमें लोग अनुकूल परिस्थिति के कारण प्रवास करने को मजबूर हो जाते हैं। यहाँ देखिए, अगर कोई व्यक्ति अगर दिल्ली, मुंबई या फिर सॉरी दिल्ली, मुंबई, कोलकाता अगर चले जाते हैं काम करने के लिए, क्योंकि वहाँ उनको उच्च शिक्षा या फिर उच्च वेतन और या फिर उनको अच्छे अच्छे वर्क मिलते हैं, या फिर कोई स्टूडेंट अगर अपना गांव छोड़ करके पढ़ने चल जाता है कहीं दूसरे जगह, तो वो वहाँ क्यों गया, क्योंकि वहाँ उनको अच्छा शिक्षा मिला। शिक्षा के जो सिस्टम है वहाँ पढ़ने का तरीका अच्छा है, वहाँ अच्छा कोचिंग सुविधा है, तो वह उनको मतलब कोचिंग सुविधा उनको आकर्षित कर लिया, यानी अच्छा फैसिलिटी मिला। तो वो फैसिलिटी क्या कहलाएंगे, अपकर्ष कारक कहलाएंगे। और प्रतिकर्ष कारक तो प्रकृति का तरफ से आता है, इसमें कोई मानव का हस्तक्षेप नहीं है और इसमें आपको याद रखना है प्रतिकर्ष कारक, अपकर्ष कारक आपको पूछा जाएगा बोर्ड एग्जाम में, तो आप इस प्रकार परिभाषित करेंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यहाँ आपको फिर भी बताया जा रहा है कि प्रतिकूल जलवायु, प्रतिकूल जलवायु प्रतिकर्ष कारक, ये प्रकृति का तरफ से आता है। प्रतिकूल जलवायु में आप रह सकते हैं, नहीं रह सकते, आपको अनुकूल जलवायु चाहिए। अनुकूल जलवायु मतलब आपको जो फिट बैठे, जो क्लाइमेट आपको फिट बैठे, जो क्लाइमेट आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाए, वो क्या कहलाएंगे, अनुकूल जलवायु कहलाएंगे। और प्रतिकूल जलवायु में आपको फिट बैठना नहीं पड़ेगा, यानी एक तरह से फिट बैठ नहीं महसूस कर पाएंगे। प्रतिकूल जलवायु जो होगा वो मानवीय, एक तरह से मानवीय रूप से वो खतरनाक होगा, मतलब मानव को वो क्षति पहुंचाएगा। तो अनुकूल जलवायु अपकर्ष कारक, प्रतिकूल जलवायु प्रतिकर्ष कारक, ये दोनों कारक आप याद रखेंगे। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, काफ़ी पूछे जाते हैं, ये दो दोनों कारक से रिलेटेड। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि ईसा की प्रथम शताब्दी में जनसंख्या, ईस्वी की पर, ईसा की प्रथम शताब्दी में जनसंख्या 30 करोड़ से कम थी। कितना? 30 करोड़ से कम थी। 1750 ईस्वी यानी औद्योगिक क्रांति के समय के समीप विश्व जनसंख्या 55 करोड़ थी। कितना?
55 करोड़ थी। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट हमको ये बताया जा रहा है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी की मदद से तरह-तरह के मशीनों का निर्माण हुआ और महामारियों के इलाज के लिए अनेक प्रकार की औषधियाँ भी बनाई। सही बात है, यानी विज्ञान के मदद से ही, यानी टेक्नोलॉजी के मदद से ही तरह-तरह के मशीन का आविष्कार हुआ, तरह-तरह के मशीन को बनाया गया, वैज्ञानिक लोग, साइंटिस्ट लोग दिमाग लगाए, लैब में काम किए, पूरा, पूरा रात दिन मेहनत किए, वो लोग का मेहनत रंग लाया और महामारियों के इलाज के लिए अनेक प्रकार की औषधियाँ भी बनाई। यानी औषधि जो दवाई है, पहले मतलब कोई इलाज था, पहले आदमी ऐसे ही मर जाते थे क्योंकि उनको मतलब कोई इलाज ही नहीं था, कोई दवाई खोजी नहीं गई थी, कोई इंजेक्शन नहीं बनाया गया था, क्योंकि पहले साइंटिस्ट नहीं थे, मतलब पहले अपना साइंटिस्ट लगे हुए थे, पहले लोगों को इतना पता नहीं था। लेकिन अभी इतना टेक्नोलॉजी है, इतना विज्ञान, इतना साइंस आगे बढ़ गया है कि कोई भी बड़ा से बड़ा बीमारी हो उनका इलाज निकाल लेता है, उनका एंटीबायोटिक, एंटी इंजेक्शन निकाल लेता है, मतलब दवाई खोज के निकाल लेता है। लेकिन पहले नहीं था, तो पहले आदमी जो है एक तरह से भेड़ बकरी की तरह मर जाते थे। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि इस तरह इस तरह विज्ञान और प्रौद्योगिकी ने भी जनसंख्या को बढ़ाने में योगदान प्रदान किया। सही बात है, यानी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से ही जनसंख्या भी टिकी हुई है। अभी जनसंख्या आप देखिए, बहुत सारे समाज में ऐसे होंगे कि थोड़ा सा इधर उधर कुछ हुआ डिसबैलेंस, उनको तुरंत मेडिसिन चाहिए, अगर वो नहीं मिला तो फिर वो एक तरह से बीमार पड़ जाते हैं। तो टेक्नोलॉजी और औषधि, यानी जो टेक्नोलॉजी और साइंस आगे बढ़ा तभी ना उनको औषधि मिल पाया। अगर औषधि नहीं मिल पाता तो वो क्या अपना अस्तित्व बनाए रखने में कामयाब रहते? नहीं रहते। तो अभी के ज़माने में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की मदद से क्या हुआ कि अपना अस्तित्व को बनाए रखने में जनसंख्या जो है कामयाब है। ठीक है, यानी साइंस और टेक्नोलॉजी का जो एक तरह से योगदान है वो बहुत ही ज़्यादा है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख लेंगे कि क्या-क्या हम लोगों ने पढ़ा, इसके बारे में हम लोग देख लेंगे। अपकर्ष कारक, प्रतिकर्ष कारक, C B R, C D R, मृत्यु दर, प्रवास, प्रवास यानी जनसंख्या के परिवर्तन के अवयव, जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि, जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि, उत्प्रवास क्या है, अप्रवास क्या है, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि क्या है। उसके बाद हम लोगों ने जाना कि जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित कारण से होते हैं। ठीक है, ये सारा चीज़ हम लोगों ने पढ़ा। ये आपका सेकेंड वीडियो था। किसका सेकेंड वीडियो? Geography का सेकेंड वीडियो, विश्व जनसंख्या, ये सेकेंड वीडियो था। उसके बाद जो थर्ड वीडियो, वीडियो जो आएगा उसमें पूरा चैप्टर का जो थ्योरी है वो कंप्लीट करा लिया जाएगा। इस तरह से आप लोग बने रहिए। चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कीजिए और चैनल को अपने दोस्तों में एक बार जम करके शेयर कर दी कर दीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। तब तक रखिए अपना ख्याल, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।